दोस्तों, आपने bharatmala project के बारे में सुना होगा। ये भारत सरकार का फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है जिसके अंडर हम 200 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का अमाउंट इन्वेस्ट कर रहे हैं नए highways बनाने के लिए। इनमें नेशनल highways को चौड़ा करना, ग्रीनफील्ड expressway और इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाना, ये सब शामिल है। अभी के टाइम हम वेरियस expressway और highways बना रहे हैं पूरे देश में, और इन सबको bharatmala के अंडर बनाया जा रहा है, या फिर कहूँ bharatmala phase 1 के अंडर बनाया जा रहा है। bharatmala को दो फेज में डिवाइड किया गया है। पहला फेज 2022 तक कंप्लीट होना था, लेकिन कोविड, लैंड एक्विजिशन में देरी, कॉस्ट ओवररन की वजह से इसको 2026-27 तक शिफ्ट कर दिया गया है। एक्चुअली 2025-27 तक फेज 2 को ख़त्म होना था, तो इन सब के चलते इसमें देरी आई। बट सरकार चाहती है फेज़ 2 में देरी ना हो ज़्यादा, इसीलिए फेज़ 2 के काम को फेज़ 1 के पैरेलल ही चलाया जाएगा। तो आज हमारा इस वीडियो में फोकस होने वाला है bharatmala phase 2 पे, और इसमें हम मेनली बात करेंगे कि इस फेज़ में कितने expressway बनाए जाएंगे। अभी जो bharatmala phase 1 के ऊपर काम चल रहा है, इसमें कुल 34,600 किलोमीटर के highways को बनाना है। इसमें expressway और इंडस्ट्रियल कॉरिडोर शामिल है। जो नेशनल highways 2 लेन के थे उनको 4 लेन का किया जा रहा है। इसमें 9000 किलोमीटर के इकोनॉमिक कॉरिडोर शामिल है, 6000 किलोमीटर के inter corridor and feeder road, 5000 kilometre के नेशनल highways, 2000 किलोमीटर के बॉर्डर रोड्स, 2000 किलोमीटर के coastal and port connectivity road, 800 kilometre के expressways और 10,000 किलोमीटर के पुराने highways प्रोजेक्ट को भी शामिल किया गया है जो इससे पहले चल रहे थे। जो Phase 1 है, इसमें हम कुछ बड़े expressway के ऊपर काम कर रहे हैं, जैसे Delhi Mumbai expressway, Ganga expressway, Chennai Bengaluru expressway, Bundelkhand expressway जैसे highways. अब जो Phase 2 चलेगा, इसमें मेन फोकस होगा interconnecting multi modal logistic park पे। इसमें कुल 4000 किलोमीटर के रोड्स का कंस्ट्रक्शन होने वाला है। Phase 2 के अंडर ऐसे 6 expressway को डेवलप किया जाएगा जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। मैं आपको इन्हीं के बारे में बताऊंगा। स्टार्ट करेंगे उस expressway से जिसकी लेंथ सबसे कम होने वाली है। यह है खड़गपुर कोलकाता expressway. यह expressway 120 किलोमीटर का होने वाला है, जो पार्ट है सिलीगुड़ी कॉरिडोर का। फ्यूचर में कोलकाता के आसपास के रीजन बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करने वाले हैं। कोस्टल रीजन के नाते यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ का बहुत ज़्यादा स्कोप है। यहीं पे एंड होगा ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर, जो अमृतसर दिल्ली से होते हुए कोलकाता को कनेक्ट करेगा। अभी फ़िलहाल इस हाईवे के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन मई 2022 को NHAI ने कहा था कि ये लोग जल्द ही 12,000 करोड़ रुपए का टेंडर इशू करेंगे इस कॉरिडोर को डेवलप करने के लिए। दूसरा expressway है पुणे अहमदनगर औरंगाबाद। ये हाईवे 220 किलोमीटर का होने वाला है और इसको 4 से 6 लेन का बनाया जाएगा। इस expressway की खास बात यह है कि ये 700 किलोमीटर के समृद्धि महामार्ग से कनेक्ट होगा। तो आप बोल सकते हैं कि पुणे को डायरेक्ट एक्सेस मिलेगा समृद्धि महामार्ग का।
इस हाईवे का बजट 10,000 करोड़ रुपए का एस्टिमेट किया जा रहा है। अभी फ़िलहाल इसका DPR का काम शुरू नहीं हुआ है। जब इसका DPR का काम फिनिश होगा तो इसके लैंड एक्विजिशन का प्रोसेस स्टार्ट किया जाएगा। तीसरा है चेन्नई त्रिची expressway. ये हाईवे 310 किलोमीटर का होने वाला है, जो तमिलनाडु के दो सबसे महत्वपूर्ण शहर को कनेक्ट करेगा। तमिलनाडु भारत का सदर्न कोस्टल राज्य है और इस राज्य की राजधानी चेन्नई फेमस है अपने ऑटो मैन्युफैक्चरिंग के लिए। त्रिची टू चेन्नई का ये कॉरिडोर त्रिची को एक डायरेक्ट एक्सेस प्रोवाइड करेगा कोस्टल सिटी के लिए। अगर बात करें इसके स्टेटस की तो अभी फिलहाल इसके DPR और बाकी के प्लानिंग के ऊपर काम चल रहा है। चौथा expressway है इंदौर मुंबई expressway. ये अभी जो दिल्ली मुंबई expressway बनाया जा रहा है वो इंदौर से होकर नहीं गुजरता। इंदौर भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण शहर है, काफ़ी बड़ा शहर है, तो अब इस शहर के लिए भी डायरेक्ट एक्सेस मिलेगा मुंबई का। ये हाईवे 515 किलोमीटर का होने वाला है, जो आगे दिल्ली मुंबई expressway से कनेक्ट करेगा। जो अभी हम डेवलप कर रहे हैं दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, इंदौर इसी का पार्ट है, तो इसको कनेक्ट करना जरूरी था। पांचवा expressway है वाराणसी रांची कोलकाता expressway. ये हाईवे 650 किलोमीटर का होने वाला है, जो देश के 3 राज्य को कनेक्ट करेगा, उत्तर प्रदेश, झारखंड और वेस्ट बंगाल। ये हाईवे पार्ट है अमृतसर कोलकाता इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का। इस हाईवे का कॉस्ट एस्टिमेट किया जा रहा है 28,500 करोड़ रुपए। हाईवे को 4 से 6 लेन का बनाया जाएगा। अगर बात करें इसके करंट स्टेटस की तो अभी फिलहाल इसकी DPR report तैयार की जा रही है। DPR का काम जनवरी 2022 में शुरू हुआ था। अब देखते हैं कि इसकी रिपोर्ट कब आती है। इस लिस्ट में जो आखिरी expressway है वो होने वाला है पुणे बेंगलुरु expressway. मुंबई से पुणे हमारे पास ऑलरेडी expressway है और अब पुणे से बेंगलुरु के लिए भी एक expressway बनाया जाएगा। तो आप बोल सकते हैं कि मुंबई टू बेंगलुरु को फ्यूचर में पूरी तरह expressway से कनेक्ट कर दिया जाएगा। इस हाईवे की लेंथ 745 किलोमीटर की होने वाली है। जिस तरह से दिल्ली मुंबई दोनों मेगा सिटीज़ हैं, उसी तरह बेंगलुरु भी एक मेगा सिटी है। पुणे एक इमर्जिंग इकोनॉमिक हब है महाराष्ट्र के लिए। इसी के चलते यह रूट काफ़ी बिजी रहता है और इसीलिए इस expressway को 8 लेन का बनाया जाएगा। दिल्ली मुंबई के बाद ये दूसरा बड़ा expressway होने वाला है जो 8 लेन का होगा। वहीं अगर इसके बजट की बात करें तो ये करीब 40,000 करोड़ रुपए का एस्टिमेट किया जा रहा है। इसके स्टेटस की बात करें तो फिलहाल अभी इसके ऊपर कोई अपडेट नहीं है। देखते हैं इसकी DPR का काम कब शुरू होगा। ये वो कुछ मेन highways हैं जो bharatmala phase 2 के अंडर डेवलप किए जाएंगे। अब इन expressway के बारे में सारी डिटेल जानकारी तभी मिलेगी जब इसका DPR report आएगा।